ओम शांति। आध्यात्मिकता का पहला सोपान है सेल्फ रियलाइजेशन, अपने आप को जानना, मैं कौन हूँ। हम सभी जानते हैं कि हम ये शरीर नहीं, लेकिन इस शरीर को चलाने वाली एक चेतन सत्ता आत्मा है, जिसे आत्मा, रूह, चेतना इत्यादि अनेक नाम से जाना जाता है। और हम आत्माओं के एक पिता हैं, सभी आत्माओं के, सभी धर्म की आत्माओं के, सभी जाति की आत्माओं के, विश्व भर में जितनी भी मनुष्य आत्माएं हैं, हम सभी आत्माओं के एक ही पिता है, परम पिता परमात्मा। लेकिन इन सब बातों को जानते हुए हमारी उसमें आस्था कितनी है, विश्वास कितना है। आप कहेंगे विश्वास तो हमें है, हम आत्मा हैं, ईश्वर हमारे पिता है, तभी तो हम इतनी भक्ति करते हैं, तभी तो उनका इतना गायन करते हैं इत्यादि। लेकिन बात यह है कि केवल आस्था या विश्वास सफिशिएंट नहीं है, लेकिन उस विश्वास के साथ, उस फेथ के साथ हमें निश्चय बुद्धि कितना है, जिसे कहते हैं डाउटलेस फेथ, संशय विहीन निश्चय। निश्चय है लेकिन निश्चय के साथ साथ संशय भी है। जब हम आत्माओं को उस परमात्मा पे पूर्ण आस्था होगा, पूर्ण निश्चय होगा, कहा गया है निश्चय बुद्धि विजयंती, संशय बुद्धि विनशंति। निश्चय के साथ जब संशय मिक्स हो जाता है तो निश्चय की पोटेंशियलिटी कम हो जाती है, और निश्चय के कारण जो हमें प्राप्ति होनी चाहिए उस प्राप्ति में भी अंतर हो जाता है। तो क्या करें, हमेशा कहा गया ना, एक बल एक भरोसा। उस परमात्मा पे, उस परम पिता परमात्मा पे हमें संपूर्ण निश्चय रखना है। कहते हैं ईश्वर सब कुछ ठीक कर देंगे, लेकिन फिर भी मन में कहीं ना कहीं शंका बनी रहती है, पता नहीं ये बात ठीक होगी कि नहीं, ऐसा होगा कि नहीं होगा। तो ये जो डाउट है ये हमारे सक्सेस को डाइल्यूट कर देता है। और जब ये डाउटलेस फेथ हो जाता है तो देखना हमें संपूर्ण प्राप्ति होती है। मैं इसके लिए आप लोगों को एक कहानी सुनाती हूँ।
जगन्नाथपुरी में पंडे होते हैं जो जगन्नाथ जी की पूजा करते हैं और बहुत पंडे बड़े आस्थावान होते हैं और हर कार्य को बहुत विधिवत करते हैं। नैष्ठिक ब्राह्मण जिसको कहते हैं, निष्ठा के साथ सब कुछ करते हैं। तो ऐसे ही एक पंडा थे, उनका एक छोटा बेटा था। पिता और पुत्र दोनों साथ साथ रहा करते थे। रोज पिता अपनी सारी पूजा की विधि किया करते थे। छोटे से बच्चे ने, छोटे पंडा ने देखा कि घर में जब भी कभी भोजन बनता है तो पहले ठाकुर जी को खिलाया जाता है, फिर हम खा सकते हैं। धीरे धीरे उसकी बुद्धि में ये निश्चय बैठ गया कि हम खाएं या ना खाएं, लेकिन रोज ठाकुर जी को भोजन कराना चाहिए और अगर ठाकुर जी नहीं खाएंगे तो अच्छी बात नहीं है। तो इस प्रकार से चलता रहा। एक दिन अचानक पंडा को कहीं बाहर जाना पड़ा, गांव छोड़ करके कहीं बाहर जाना पड़ा और घर में अकेला छोटा पंडा, वो छोटा सा बच्चा। अब वो जो छोटा सा बच्चा था उसको ये ध्यान है कि ज़रूर भगवान को भोग खिलाना है, जब तक ठाकुर जी भोग नहीं खाएंगे तब तक हमें नहीं खाना चाहिए। इतना ही नहीं, हम खाएं या नहीं खाएं, लेकिन ठाकुर जी को रोज़ खिलाना चाहिए। तो जैसे ही देखा कि आज पिताजी नहीं आ रहे हैं, सुबह उठा और उसने स्नान इत्यादि किया, पूरी विधि के साथ भोजन बनाने बैठा। छोटा बच्चा पहली बार भोजन बना रहा है, तो जब वो चूल्हा लगाए तो हाथ वाथ जलने लगा, हाथ मुंह काला भी हो गया। भोजन तो उसे क्या बनाना आता होगा, कुछ जल गया तो कुछ कच्चा रह गया, लेकिन जैसे कैसे भी बन गया। अब जब बन गया, उसे खुद को बहुत भूख लगी है, बहुत थक भी गया है, लेकिन उसको ये पता है कि जब तक ठाकुर जी भोजन नहीं कर लेते हैं तब तक मुझे भोजन नहीं करना है। तो इसलिए उसने बहुत प्यार से भोग की थाली में भोजन रखा और लेके गए ठाकुर जी के पास। देखा और पिताजी रोज पर्दा डाल देते हैं और ठाकुर जी को बुलाते हैं। ठाकुर जी किसी के सामने ही नहीं खाते हैं, अंदर खाते हैं। तो उसने वो सारी विधि की और बुलाने लगा, ठाकुर जी ठाकुर जी, आज पिताजी घर में नहीं हैं, बाहर गए हैं, इसलिए मैंने आपके लिए भोजन बनाया है। हाँ, इतना स्वादिष्ट तो नहीं बना होगा क्योंकि मैं छोटा बच्चा हूँ, मुझे भोजन बनाना नहीं आता है, लेकिन मैंने आपके लिए भोजन बनाया है, आइए भोजन स्वीकार करिए। लेकिन देखा कोई भी नहीं आ रहा है और प्यार से बुलाने लगा, लेकिन उसको अंदर भूख भी ज़ोर से लगी है, थकावट भी बहुत ज़ोर से है। तो उसको रोना आने लग गया कि भगवान, जब तक आप नहीं खाएंगे तब तक मैं कैसे खाऊंगा, मैं छोटा बच्चा हूँ, मुझ पे कुछ तो तरस करिए, मुझे नहीं आता था भोजन बनाना, लेकिन कल को जब बड़ा पंडा आ जाएंगे, मेरे पिताजी आ जाएंगे, तो उनको कहूँगा वो आपके लिए खीर ज़रूर बनाएंगे, अच्छा सा बना करके खिलाएंगे, आज जैसा है वैसा खा लो।
लेकिन फिर भी कोई नहीं आया। बहुत भूख लगी है, बहुत रो रो के उसने चीख चीख के बुलाना शुरू किया, ठाकुर जी आओ, ठाकुर जी आओ। हिचकियाँ बंद गई। फाइनली क्या हुआ होगा? फाइनली ठाकुर जी आए और उन्होंने भोजन किया, नाक मुंह चढ़ाया, भोजन टेस्टी नहीं है। छोटे बच्चे ने सोचा ये ठाकुर जी भी बड़े नखरे वाले हैं, हाँ कोई बात नहीं, कल पिताजी आएंगे तो मैं उनको कहूँगा कि इनके लिए हाँ अच्छा सा खीर बना के खिला दो, चलो आज जैसे कैसे खा लो। वो तो खा के चले गए, ये खुद भी गया, जला सड़ा जैसा मतलब बना था कच्चा पक्का भोजन किया। दूसरे दिन फिर पंडा नहीं आए। अब क्या, अब उसने और जतन से भोग बनाया, थोड़ा सा अच्छा था, कल से बेटर था। फिर बुलाने लगा, ठाकुर जी आइए भोग खाइए, मैंने आपके लिए आज बड़े प्यार से भोग बनाया, आज भी पिताजी नहीं आए हैं, लेकिन प्रॉमिस कल जब आएंगे तो उनको बोलूँगा खीर बनाएंगे आपके लिए। फिर वही क्रम चला, जब बहुत भूख लगी, जब बहुत जोर जोर से उसने दिल से बुलाना शुरू किया, फिर ठाकुर जी आए, फिर नाक मुंह चढ़ा के उन्होंने भोजन किया। और ये क्रम सात दिन तक चलता रहा। सात दिन तक पिताजी नहीं आए और ये बच्चा सात दिन तक भोग बना बना करके ठाकुर जी को खिलाता रहा। फाइनली आठवें दिन बड़ा पंडा पिताजी जो थे वो आए, तो उसको लगा अब ठीक है, पिताजी आ गए हैं, अब वो नखरे वाले ठाकुर जी को कौन खिलाएगा, वो अच्छा सा बना करके खिलाएंगे, मेरी तो प्रॉब्लम ही नहीं है। तो फिर उस दिन पिताजी जब आए तो आते ही उसने बोलना शुरू किया, पिताजी आज खीर जरूर बनाना, पिताजी आज खीर जरूर बनाना। बड़ा पंडा ने सोचा कि छोटा बच्चा है, इतने दिन से ठीक से खाया नहीं होगा, इसलिए खीर की जिद कर रहा है। तो उन्होंने खीर भी बनाई और भोग लेने जब बन गया भोजन तो भोग लगाने के लिए चले गए। बच्चे को लगा आह अब ठीक है, मेरी प्रॉमिस भी पूरी हो गई, अब अपने आप खा लेंगे, पिताजी आ गई है तो ठाकुर जी खा लेंगे। पर आश्चर्य उसे लगा, पिताजी गए और तीन मिनट में ही भोग पूरा करके वापस आ गए। तो उसे लगा नहीं, ठाकुर जी तो बहुत धीरे धीरे खाते हैं, ऐसा मुंह हाथ बना बना के, इतनी जल्दी कैसे खाया होगा। फिर बच्चे के मन में ख्याल आया, शायद ठाकुर जी पिताजी से डरते होंगे, इसलिए जल्दी जल्दी भोजन कर लिया होगा। लेकिन फिर भी उसके छोटे से मन को संतुष्टि नहीं हुई कि क्या हुआ होगा, इतनी जल्दी कैसे ठाकुर जी खा सकते हैं। तो कहा अच्छा मैं कल जा कर के देखता हूँ, मुझे बड़ा मज़ा आएगा, डर के मारे वो कैसे खाते होंगे पिताजी से, ऐसा देख करके। दूसरे दिन जब फिर पिताजी उसके भोग लेके गए और तो उसने पर्दा, वो बच्चा छोटा सा पर्दा के पीछे खड़ा हो गया और देखने लगा कि अब कैसे ठाकुर जी भोग खाते हैं, मैं देखूंगा।
पर उसे उसके जीवन का सबसे बड़ा शौक लगा जब देखा कि कोई ठाकुर जी खाने नहीं आते हैं। उसके पिताजी ने थाली रखा और हाँ कहते ना था, रखो थाली मारो ताली जैसा था। तो उन्होंने क्या किया, थाली रखा, ताली मारा, पानी घुमाया, बस हो गया। फटाफट उठने लगे भोग लगा करके। तो उस बच्चे को बहुत आश्चर्य लगा कि ठाकुर जी ने तो खाया ही नहीं और पिताजी उठ रहे हैं। तो उसने जाकर के पिताजी को पकड़ा, कहा भाई ये क्या हो गया, हम्म, ठाकुर जी ने तो भोग खाया नहीं और आपने थाली उठा लिया। तो उन्हें बड़ा आश्चर्य लगा, कहा कितने नखरे करते रहे, मुझे तो बहुत परेशान करके रखा, मुझे कितना रोना पड़ता था उनको बुलाने के लिए, खिलाने के लिए। जब वो बच्चा ऐसा बोलने लगा तो पंडा को बड़ा आश्चर्य लगा कि ये क्या है। तो उसने बहुत ध्यान से सुना। ध्यान से सुनने के बाद उसे पता चला कि सातों ही दिन ठाकुर जी भोजन करते करने आते रहे और उस बच्चे के हाथ से जैसा भी वो बनाता था, अध पक्का, कच्चा, जला हुआ, भुना हुआ, वो उस भोजन को खाते रहे। तो पंडा को बहुत दुख हुआ, बहुत दुख हुआ। होना तो खुशी चाहिए था, लेकिन उसे बहुत दुख हुआ। क्यों दुख हुआ? उसने जोर जोर से चीख के भगवान को पुकारना शुरू किया। कहा, भगवान मैं चालीस साल से पूरी निष्ठा के साथ आपकी भक्ति करता हूँ, रोज आपके लिए भोग बनाता हूँ, विधिवत भोग स्वीकार भी कराता हूँ। मैंने इतने जप मंत्र पाठ इतने सब कुछ रट लिया है, इतना श्लोक जानता हूँ, सारी जिंदगी आपके पास झोंक दी, लेकिन मुझे आपने एक बार भी दर्शन नहीं दिया। और ये इतना छोटा सा बच्चा जिसे कुछ भी नहीं पता, ना वो मंत्र जानता है, ना उसने कोई साधना किया है, कुछ भी तो नहीं कर सकता है, लेकिन उस छोटे से बच्चे के हाथ से आप सात दिन तक भोजन खाते रहे और मुझे दर्शन तक भी नहीं दिया। ऐसा आपने क्यों किया? ये तो मेरे साथ बड़ा अन्याय है। तब भगवान जी ने उसको उत्तर दिया। क्या उत्तर दिया होगा? कहा, बच्चे तुम्हें मुझ पे निश्चय तो है, विश्वास तो है, फेथ है, लेकिन तुम्हारा फेथ डाउटलेस फेथ नहीं है, तुम्हारा निश्चय संशय विहीन निश्चय नहीं है, लेकिन इस बच्चे का जो निश्चय है वो संशय विहीन निश्चय है। वो कभी सपने में भी नहीं सोच सकता था कि भगवान खाते ही नहीं है, उसे ये पता था कि ठाकुर जी को आना ही पड़ेगा, खाना ही पड़ेगा। उसका ये जो दृढ़ निश्चय था, उस निश्चय ने मुझे बांध दिया और मैं भोग स्वीकार किए बिना रह नहीं सका। अगर मैं भोग स्वीकार नहीं करता तो बच्चे की भले जान चली जाती, लेकिन वो भोजन नहीं छोड़ता, भोग नहीं छोड़ता, स्वीकार करा के ही रहता। तो इसलिए निश्चय बड़ी बात नहीं है, लेकिन डाउटलेस निश्चय बहुत बड़ी बात है। हम सभी भी भगवान पे निश्चय तो रखते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पता होता है, एक सबकॉन्शियस माइंड में होता है भगवान सचमुच थोड़े ही आते हैं, वो थोड़ी आकर के ऐसे कोई रक्षा करेंगे। लेकिन जिस दिन हमारे दिन में डाउटलेस फेथ होता है कि नहीं वही है, वही हमारा है, वही सर्वशक्तिवान मेरे पिता हैं, मैं उनकी संतान हूँ, ये सारी सृष्टि उन्हीं की तो है, वो सबके मालिक हैं, वो सबके पिता है और वो परम पिता परमात्मा, उनसे हमारा बहुत गहरा संबंध है। जब इस प्रकार का निश्चय होगा, जिस निश्चय में कोई संशय नहीं, कोई शंका की गुंजाइश नहीं, तो देखना उस निश्चय में विजयश्री सुनिश्चित है। उस निश्चय में हमें ज़रूर विजय मिलेगा, हम विजयी होकर के रहेंगे। और जो भी परिस्थिति आएगी, जिस किसी परिस्थिति पे हम शिव बाबा को, परमात्मा को बुलाएंगे, परमात्मा हमें ज़रूर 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 मदद करेंगे। तो हम सभी इस बात को आज अंडरलाइन करें। प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में सबसे बड़ी शिक्षा, पहला पहला लेसन यही दिया जाता है कि उस प्रभु पे, उस परमात्मा पे, शिव बाबा पे हमें संपूर्ण निश्चय रखना है। वो हमारे माता पिता, भाई बंधु, सखा सब कुछ है और इस समय वो हमारे पिता के रूप में हमें पालना देते हैं, शिक्षक के रूप में हमें पढ़ाते हैं और सदगुरु बन करके हमारी सदगति भी करते हैं। तो इसलिए उनकी श्रीमत पे हमें चलना है, जो वो कहे वो करना है। जब इस प्रकार डाउटलेस फेथ के साथ हम उस परमात्मा पे अपना संबंध पक्का पक्का जोड़ते हैं, तो हमें हमारे जीवन में सफलता अर्थात सुख, शांति, प्रेम, पवित्रता, ज्ञान, शक्ति सब कुछ मिलता है। तो हम उस प्रभु पे हमेशा हमेशा निश्चय रखें, वो हमारे साथ है, बस दिल से बुलाने की ज़रूरत है और वो हमारी मदद के लिए भागे भागे आएंगे। हमारे आसपास है, बस उन्हें महसूस करने की ज़रूरत है। उन्हें महसूस करने के लिए सबसे पहली जो चीज़ चाहिए वो है सेल्फ रियलाइजेशन। जब मुझे पता है कि मैं एक शुद्ध आत्मा हूँ और वो पिता परमात्मा मेरे पिता हैं, तो ये जो संबंध है ये हमें उनके लिए संपूर्ण निश्चय बुद्धि बनाता है और उनकी मदद को प्राप्त करने के लिए हमें योग्य बनाता है। ओम शांति।